कुछ वर्शु पूर्व दिपाउली परवकी दोरान गोवर्धन पूजा की शाम को हर किसान के अंगन में बेलो का पुजन किया जाता था लेकिन आज के आधुनिक दोर किसानों के यहां ट्रैक्टर आने के बाद दीरे दीरे बेलो की संख्या तेजी से कम हो गई है लेकिन आज भी कुछ ऐसे किसान है जो इस परंपरा को जिवित रखे हुए हैं इसी के चलते बुद्वार की शाम को गोवर्धन पुजा के आउसर पर जिन किसानों के यहां बेल है उन्होंने वीधी विधान से अपने अनदाता बेलो का पुजन कर आशिरवाद लिया एवं किसानों के लिए ये दि काफी बड़ा दिन माना जाता है इस दिन किसान अपने अनदाता का पुजन कर आशिरवाद लेते हैं पूरे परिवार के लोग बेलो के पुजन के दोरान आशिरवाद लेते हैं और फिर बेलो को खिर खिलाते हैं इसके बाद आतिश बाजी कर दिपावली मनाते हैं बागली तेहसिल के नगर चापड़ा में सेंदो परिवार के यहां बेलो का पुजन कर इस परंपरा का निर्वाह किया गया। बागली सर अभी पाटिदार की रिपोर्ट। हमारी सब्यता हमारी संसक्रती का आजारो साल से यह बेल पूजन का कारिकम और गोधन पूजन का कारिकम चलता आए आज बरतमान में आधुनिक यूग होने के कारण किसानों के पास में बेल बहुत कम संक्या में बचे हैं। लेकिन फिर भी बहुत सारे किसान हैं जिनोंने हमारी परंपरा और हमारी संस्क्रति के संग्रक्षन के लिए उसे बचाने के लिए आज भी इस परंपरा का निर्वा कर दें हैं और इसलिए हजारो साल से बेलो का पुजन होता आया है और भगवान स्री कृष्ण ने आज ही के दिन इंद्र का जो गमन्ड है उसको तोड़ा था और गोवर्धन परवत दारण करके और इस परंपरा का निर्वा किया था हमारी प्रकति हमारे पेड़ परवत पसू पक्षी इन सब का संग्रक्षण करना बहुत आवश्यक है और यह जो परव है प्रकति से प्रेम करना हमारे प्रकति का संग्रक्षण करना इसकी रक्षा करना इसकी प्रेणा देता आया है और हमारा जो सनातन धर्म है इसका हर परव हर परंपरा वेग्या निकता पर निश्यत किया है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे देल आइकोन को दबाना बिलकुल बिना पुलें